जो हम ध्यान से देखें 2024 के लिए most important question है, इस question को हम कैसे करेंगे, ध्यान से देखें, question क्या है, so that sin inverse 2x under root 1 minus x square is equal to 2 sin inverse x, इस question को करने के लिए, देखो क्या करना पड़ता है, x के place पर, मैं क्या फुट कर दूँगा, sin theta, ध्यान से देखें, sin theta, equation number 1, consider करो, आयाट theta बराबर कितन हो जाएगा, बच्चो, sin inverse x, आप LHS को ले लो, LHS क्या है, सामने में देखें, LHS है मेरे सामने में, sin inverse 2x under root 1 minus x square, okay, x के place पर आप पुट करो, बच्चो, क्या पुट करोगे, sin theta, और under root x के place पर पुट करोगे, sin theta, ये बन जाएगा, sin square theta, okay, अब ध्यान से देखें, तो आपके सामने में क्या बनने वाला है, ये sin inverse, ये बना 2 sin theta, आपके class 10 में, ये फर्मुला पढ़ा होगा, under root 1 minus sin square theta, cos theta के बढ़ाबर होगा, okay, अब ध्यान से देखें, ये फर्मुला आपने 11 क्लास में पढ़ा है, ये बना 2 sin theta into cos theta, कितना होता है, sin 2 theta, तो यहाँ से क्या बन जाएगा, sin 2 theta, okay, अब यहाँ पर में एक फर्मुला अप्लाइ करूंगा, बोट में लिखना कमपक्सरी है, okay, तो यहाँ से ये sin inverse, sin x is equal to the x, तो x के place पर क्या है, 2 theta, तो फर्मुला अप्लाइ होते ही, यहाँ पर क्या मिलेगा हमें, 2 theta, और theta का value कितना है, देखो, sin inverse x, यहाँ पर substitute कर दो, तो यह रहाँ मेरा sin inverse x, यह कहां से मैंने कमांड दिया, एक क्रिशन नम्मर 2 से, और यह रहाँ मेरा rhs, ओके, आप यह portion करकर ही बोट में जाना मिला,